Top ten safety tips for oil and gas refinery workers. आज हम बात करने वाले हैं oil and gas refinery में काम कर रहे वर्कर्स की सेफ्टी से रिलेटेड टॉप टेन पॉइंट्स के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Oil and gas refinery में काम करना बहुत ही चैलेंजिंग होता है और पोटेंशियली हैजार्डस भी होता है। हमें चाहिए कि वर्कर्स की सेफ्टी के लिए उन्हें इंजरी और एक्सीडेंट से सेफ रखने के लिए सेफ्टी को टॉप प्रायोरिटी पर रखें। तो चलिए अब एक एक करके सारे पॉइंट्स को अच्छे से डिटेल्स में समझते हैं। Oil and gas refinery में स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी एसओपी को फॉलो करना चाहिए और रिफाइनरी में इस्टेब्लिश्ड किए गए सेफ्टी प्रोसीजर और रूल्स एंड रेगुलेशन को प्रॉपर तरह से फॉलो करना चाहिए, जिसकी वजह से टूल्स, मशीनरी, वर्क सारे प्रोसेस सेफली एग्जीक्यूट किए जा सकते हैं। सेकेंड पॉइंट है oil and gas refinery में हमें प्रॉपरली पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यानी पीपीई को वेयर करना चाहिए, जैसे hard hat, safety goggles, ear protection, flame resistance clothes, gloves, mask and steel toe boots. इन सभी सेफ्टी पीपीई को हमारी सेफ्टी के लिए डिज़ाइन किया गया है ताकि किसी भी तरह के वर्कर्स को कोई इंजरी या कोई हार्म ना हो सके। नेक्स्ट पॉइंट है oil and gas refinery में हमें regularly safety training programme conduct करते रहना चाहिए, जिससे सभी वर्कर को सेफ्टी से रिलेटेड रूल्स एंड रेगुलेशंस की अपडेट मिलती रहे और रेगुलरली हमें वर्कर को ट्रेनिंग देनी चाहिए कि इमरजेंसी प्रोसीजर क्या होता है और कैसे एग्जीक्यूट करना है और उन्हें हैजार्ड्स को कैसे आइडेंटिफाई करना है और इक्विपमेंट को सेफली एंड प्रॉपरली कैसे यूज़ करना है। इन सभी चीज़ों की वर्कर को प्रैक्टिस करानी चाहिए, वो भी रेगुलरली बेसिस पे, जिससे किसी भी तरह का इंसिडेंट या एक्सीडेंट होने का चांस बहुत ही कम हो।
नेक्स्ट पॉइंट है oil and gas refinery में हमें गुड हाउस कीपिंग रखनी चाहिए। वर्किंग एरिया को बिल्कुल क्लीन रखना चाहिए ताकि किसी भी तरह का स्लिप, ट्रिप या फॉल हैजार्ड्स यानी कोई ख़तरा ना हो और वर्किंग एरिया में अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जिससे किसी तरह का रिस्क हो तो उसे वहाँ से रिमूव कर देना चाहिए। गुड हाउसकीपिंग के प्रोसेस को फॉलो करके हम हर तरह के एक्सीडेंट इंसिडेंट से सेफ रह सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है oil and gas refinery में lock out tag out procedure को फॉलो करना चाहिए। अगर आप किसी भी तरह का मेंटेनेंस वर्क या रिपेयरिंग का वर्क कर रहे हैं किसी इक्विपमेंट में, तो ऐसे में आपको log out tag out procedure को ज़रूर फॉलो करना चाहिए ताकि किसी भी तरह का कोई हैजार्डस या कोई इंसिडेंट या एक्सीडेंट होने का चांस ना हो। नेक्स्ट पॉइंट है oil and gas refinery में हमें चाहिए कि रिफाइनरी में मौजूद सभी तरह के हैजार्डस केमिकल के बारे में हमें अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि उनसे कौन कौन सा हैजार्ड हो सकता है और हमें सभी तरह के केमिकल से सेफ्टी के सेफ्टी डेटा शीट यानी एस डी एस और केमिकल हैंडलिंग प्रोसीजर को फॉलो करना चाहिए, जिससे किसी भी तरह का कोई इंसिडेंट एक्सीडेंट होने का चांस ना हो। नेक्स्ट पॉइंट है oil and gas refinery में हमें फायर हैजार्ड्स को हमेशा कंट्रोल में रखना चाहिए। हमें फायर फाइटिंग से रिलेटेड बेसिक रूल्स तो ज़रूर मालूम होना चाहिए, जैसे पास मेथड, रेस मेथड, इन सभी मेथड के बारे में हमें प्रॉपरली मालूम होना चाहिए और रिफाइनरी में अवेलेबल फायर फाइटिंग के कौन-कौन सी लोकेशन पर इक्विपमेंट मौजूद हैं, फायर अलार्म कहाँ पर है, इमरजेंसी एग्ज़िट कहाँ पर है, इन सभी चीज़ों के बारे में हमें मालूम होना चाहिए। इसके लिए हमें वर्कर्स को ट्रेनिंग देनी चाहिए, उन्हें प्रैक्टिस करानी चाहिए कि फायर एक्सटिंग्विशर का यूज़ कैसे करते हैं और फायर से रिलेटेड सभी रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में हमें डिटेल्स में बताना चाहिए। नेक्स्ट है oil and gas refinery में हमें चाहिए कि अगर आप कन्फाइंड स्पेस में काम कर रहे हैं तो ऐसे में आपको चाहिए कि कन्फाइंड स्पेस में एंट्री करने से पहले wear appropriate safety equipment, safety equipments को अच्छे तरीके से पहन लेना चाहिए और सभी सेफ्टी प्रोसीजर को फॉलो करें और कन्फाइंड स्पेस में हमेशा एक पार्टनर के साथ ही जाएं ताकि किसी तरह की मदद आपको चाहिए तो आपके पार्टनर से समय पर आपको मदद मिल सके। नेक्स्ट है Oil and gas refinery में हमें चाहिए कि मूव कर रही किसी भी मशीनरी के करीब ना जाएं, ताकि किसी भी तरह का कोई एक्सीडेंट, इंसिडेंट ना हो। और आपको इंश्योर करना है कि ऑपरेटर्स को आपके वहाँ मौजूद होने का पता हो। बिना इन्फॉर्म किए मशीन के आसपास कभी भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करना बहुत डेंजरस हो सकता है। नेक्स्ट है oil and gas refinery में हमें चाहिए कि अगर हम किसी तरह का कोई हेजार्ड या कोई ऐसा रिस्क देखें जिसमें इतना पोटेंशियल हो कि उसकी वजह से कोई इंसिडेंट या एक्सीडेंट हो सके, तो ऐसे में हमें तुरंत अपने साइट सुपरवाइज़र को, सेफ्टी इंजीनियर को इन्फॉर्म करना चाहिए। हमें चाहिए कि हम सब अपनी और एक दूसरे की सेफ्टी का पूरा ख्याल रखें, जिससे एक healthy and safe working environment create हो। और याद रखें कि सेफ्टी सभी वर्कर्स की जिम्मेदारी होती है। हर एक वर्कर्स के रूल फॉलो करने पर ही एक हेल्थी वर्किंग एनवायरनमेंट क्रिएट होता है। इन सभी टिप्स और सेफ्टी रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करके रिफाइनरी में वर्क कर रहे सभी वर्कर अपने आप को सेफ एंड हेल्थी रख सकते हैं। I hope आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएं नेक्स्ट वीडियो आप कौन से टॉपिक पर चाहते हैं।